दीपोत्सव दीपावली के अवसर पर की जाने वाली मां लक्ष्मी और भगवान सिद्धिविनायक गणेश की पूजा को लेकर भागलपुर के सभी छोटे बड़े बाजारों में खरीदारी के लिए पुरुष, महिलाओं और युवक युवतियों की भारी भीड़ जुटी रही। एक ओर जहां धनतेरस को लेकर शुक्रवार को बाजारों में लोगों की भारी भीड़ जुटी रही, वहीं दीपावली और काली पूजा को लेकर शनिवार को लोग पूजन सामग्री, खाने पीने के सामानों और पटाखों के साथ दीपावली से जुड़े सजावटी सामानों की भी लोगों ने जमकर खरीदारी की। भागलपुर के खलीफाबाग चौक, वेराइटी चौक, तिलका मांझी, भीकनपुर, सूजागंज समेत सभी बाजारों में मिट्टी का दीपक, डिजाइनर दिए, पूजन सामग्री, सजावट के सामान, फल फूल और तरह तरह की झालर एवं लाइट के दुकानों पर लोगों की खासी, जबकि बाजार में खरीदारों की भीड़ जुटने से दुकानदार भी काफी उत्साहित दिखाई दिए। वहीं प्रशासन की ओर से जगह जबकि ट्रैफिक व्यवस्था को सुचारू ढंग से संचालित करने के लिए सुरक्षा बल अपनी ड्यूटी में तैनात। बता दें कि रविवार को देश भर में हर्षोल्लास के साथ लक्ष्मी गणेश और कुबेर की नियम पूर्वक पूजा के साथ दीपावली मनाई जाएगी, जिसको लेकर भागलपुर समेत पूरे देश में हर्षोल्लास का माहौल है। कार्तिक मास अमावस्या तिथि की निशा रात्रि को की जाने वाली मां काली की पूजा को लेकर भागलपुर के तमाम काली मंदिरों और पूजा पंडालों में सारी तैयारी अंतिम चरण में है। इसको लेकर मंदिर में मां काली की प्रतिमा का रंग रोगन कर शनिवार को अंतिम रूप दिया जाता रहा, जबकि पंडाल निर्माण का कार्य पूरा कर लिया गया है। एक ओर जहां इसाकचक स्थित मां बुढ़िया काली मंदिर में काली पूजा समारोह की तैयारी पूरी कर ली गई है, वहीं पर्वती काली पूजा समिति समेत काली महारानी केंद्रीय काली पूजा महासमिति की ओर से हर्षोल्लास और शांति सद्भाव के साथ पूजा के लिए तैयारी जारी है। वहीं भागलपुर के खंजरपुर, घंटाघर, भीकनपुर, आदमपुर, इशाकचक, मुंदीचक, अलीगंज, मिर्जान हाट और नाथनगर समेत जिले के दर्जनों काली मंदिरों में पूजा को लेकर उत्साह का माहौल है। काली पूजा को लेकर केंद्रीय काली महारानी महासमिति और जिला प्रशासन की ओर से कई विशेष तैयारी भी की गई है। बता दें कि रविवार की मध्यरात्रि मां काली की प्रतिमा वेदी पर स्थापित की जाएगी, जिसके बाद निशा रात्रि में मां काली की तांत्रिक विधि और वैदिक मंत्रोच्चार के साथ निशा पूजा की जाएगी, जबकि सोमवार की सुबह से मंदिर के पट श्रद्धालुओं के लिए खोल दिए जाएंगे, जहां बड़ी संख्या में श्रद्धालु माता का दर्शन और पूजन कर सकेंगे। वहीं काली पूजा को लेकर मेला की भी तैयारी की गई है। बता दें कि बिहार के भागलपुर और आसपास के इलाकों में कार्तिक अमावस्या तिथि की निशा रात्रि को मां काली की पूजा पूरे नियम और भक्ति भाव से की जाती है।
भागलपुर के सुल्तानगंज थाना क्षेत्र अंतर्गत चौक बाजार स्टेशन रोड में शनिवार की सुबह पति पत्नी के झगड़ों में महिला के भैंसुर ने अपने परिजनों के साथ मिलकर अपने सगे भाई की पत्नी की बेरहमी से पिटाई कर दी, जिससे महिला गंभीर रूप से घायल हो गई। वहीं ग्रामीणों से इसकी सूचना मिलने पर पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और घायल महिला सोनी चौधरी को इलाज के लिए सुल्तानगंज रेफरल अस्पताल में भर्ती कराया। वहीं घायल सोनी चौधरी ने पुलिस को दिए आवेदन में अपने जेठ कुंदन चौधरी, जेठानी शालिनी देवी, साहिल कुमार, नैन्सी कुमारी और अमित कुमार को आरोपी बनाया है। सोनी चौधरी ने कहा कि उनके जेठ और उनके परिजनों ने बेरहमी से उनके साथ मारपीट करने के साथ साथ जान से मारने का प्रयास किया है और प्रशासन से वह सभी आरोपियों की गिरफ्तारी और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने की मांग करती है। वहीं घटना के बाद पुलिस सभी आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए छानबीन में जुट गई है, जबकि फिलहाल सभी आरोपी घर से फरार चल रहे हैं। वहीं घायल सोनी चौधरी का कहना है कि वह समस्तीपुर के विद्यापति नगर स्थित वासितपुर गांव में रहती है और दुर्गा पूजा में उसके पति कन्हैया चौधरी अपने बड़े बेटे से मिलने दल सिंह सराय आए हुए थे, लेकिन छोटे बेटे से मिलने की बात कहकर उन्हें घर पर बुलाया गया, जहां घर वालों के द्वारा उसके साथ मारपीट की गई। कला संस्कृति एवं युवा विभाग बिहार राज्य खेल प्राधिकरण पटना और भागलपुर जिला प्रशासन के संयुक्त तत्वाधान में आयोजित राज्य स्तरीय विद्यालय बालक बैडमिंटन अंडर चौदह, अंडर सत्रह और अंडर उन्नीस खेल प्रतियोगिता दो हज़ार तेईस का समापन पुरस्कार वितरण के साथ हो गया। इस दौरान जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन, जिला खेल पदाधिकारी जयनारायण कुमार एवं अन्य अतिथि के द्वारा सभी खिलाड़ियों को मोमेंटो, ट्रॉफी, अंगवस्त्र एवं प्रमाण पत्र देकर सम्मानित किया गया। वहीं अपने संबोधन में जिलाधिकारी ने खिलाड़ियों से कहा कि बिहार में खेल का माहौल बन रहा है और बिहार सरकार के द्वारा कई प्रकार की खेल सुविधाएं उपलब्ध कराई जा रही है। भागलपुर में indoor hall, swimming pool, badminton, lawn tennis court एवं अन्य खेल सुविधाओं का विस्तार किया गया है। डी एम ने कहा कि सभी खिलाड़ी को एकाग्रचित होकर एवं पूरे तन्मयता से खेल को खेलना चाहिए। इधर प्रतियोगिता में अलग अलग आयु वर्ग के पाँच पाँच खिलाड़ियों का चयन राष्ट्रीय प्रतियोगिता के लिए किया गया, जहां अंडर चौदह बालक वर्ग का राष्ट्रीय प्रतियोगिता दिल्ली में और अंडर सत्रह बालक वर्ग की राष्ट्रीय प्रतियोगिता गुजरात के बड़ौदा में खेला जाना है, जबकि अंडर उन्नीस बालक वर्ग की राष्ट्रीय प्रतियोगिता बारह से सोलह दिसंबर के बीच आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में आयोजित होनी है।
हनुमान जयंती को लेकर भागलपुर के भीकनपुर जी एन मुखर्जी रोड स्थित हनुमान मंदिर में अष्टयाम संकीर्तन समारोह का आयोजन किया गया, जहां बजरंग नवयुवक संघ संकीर्तन समिति नया टोला की ओर से धनतेरस से नरक चतुर्दशी तक चौबीस घंटे का अष्टयाम संकीर्तन पिछले चौवन वर्षों से आयोजित किया जा रहा है, जिसको लेकर मंदिर समिति समेत आसपास के लोग भी इसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं। धनतेरस के दिन शुरू हुआ राम सीता नाम धुन अष्टयाम शनिवार को हनुमान जयंती के दिन चौबीस घंटे की सीताराम धुनी पूरी होने के बाद संपन्न हो गया, जिसके बाद मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम, महादेव और रुद्र अवतार हनुमान समेत कई देवी देवताओं का संकीर्तन भी किया गया, जिसका वहां मौजूद लोगों ने भरपूर आनंद लिया और भक्ति के रंग में रंगे दिखाई दिए। वहीं इस आयोजन को लेकर मंदिर को आकर्षक रूप से लाइट झालर और फूलों से सजाया गया, जबकि मंदिर के राम दरबार में स्थापित प्रतिमा के साथ साथ राम भक्त हनुमान और अन्य सभी देवी देवताओं के दर्शन कर श्रद्धालुओं ने सुख समृद्धि और बेहतर स्वास्थ्य के अलावा देश के उन्नति की भी कामना की। मौके पर रंजन कुमार दत्ता, अजीत कुमार सिन्हा, अमरदीप घोष, अमरेंद्र सिन्हा, रविरंजन दास और अमरेंद्र कुमार समेत समाज के पुरुष एवं महिला श्रद्धालु एवं विभिन्न जगहों से पहुंची कीर्तन मंडली मौजूद रही।
भागलपुर में पहली बार चौबीस हबीब अकादमी।
सर दर्द, चक्कर आना, गर्दन दर्द, कमर दर्द, लो बैक पेन, स्पॉन्डिलाइटिस, लकवा, पैरालिसिस, गठिया, साइटिका, पोलियो, घुटनों का दर्द, आर्थराइटिस, नसों का सूखना, frozen shoulder, ligament, cartilage, sports injury, spinal cord injury, हाथ पैर सुन्न लगना जैसी अन्य बीमारियों का इलाज करवाए। Doctor Praveen Kumar Jha, physiotherapist, advance neuro diagnostic and physiotherapy centre, Gramin bank के नीचे, हटिया रोड, तिलका मांझी, भागलपुर, बिहार। कॉल करें nine four three one double four double six double zero.
Deepawali को लेकर भागलपुर के बाजारों में इस वर्ष पटाखे पूरी तरह से गायब दिखे, जबकि पूर्व में काजवली चक में हुए बम धमाकों के कारण लाइसेंसधारी पटाखा व्यवसायियों को भी पटाखा बेचने की अनुमति जिला और पुलिस प्रशासन द्वारा नहीं दी गई। हालांकि रविवार को मनाए जाने वाले दीपावली त्यौहार को लेकर भागलपुर प्रशासन ने सभी लाइसेंसधारी छोटे बड़े आतिशबाजों को पटाखा बेचने के लिए शर्तों के साथ दो दिनों की अनुमति दी है।
इसको लेकर प्रशासन की ओर से शनिवार को भागलपुर के लाजपत पार्क प्रांगण में पटाखा दुकानदारों ने अपनी अस्थायी दुकान लगाई, जबकि रविवार को भी आतिशबाजों द्वारा दुकान लगाई जाएगी। दरअसल खतरे से बचाव एवं सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए जिला और पुलिस प्रशासन ने खुले मैदान में सावधानियों एवं सुरक्षा के बीच पटाखे बेचने की इजाजत दी है, जहां किसी भी तरह की परेशानी होने पर उससे तुरंत निपटा जा सके और दमकल एवं पुलिस टीम की मदद से खतरे पर काबू पाया जा सके। भागलपुर के एक हॉस्पिटल में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। इस दौरान अस्पताल के संस्थापक डॉक्टर सेहल खान आबिद और वहां के स्वास्थ्य कर्मियों के साथ साथ कई स्टाफ ने शिविर में हिस्सा लेकर लोगों से रक्तदान करने की अपील की। वहीं शिविर में रक्तदान करने वाले रक्तदाताओं को प्रमाण पत्र देकर उनके इस कार्य की सराहना भी की गई। इधर रक्तदान शिविर में ब्लड संग्रहण की टीम और अस्पताल के स्टाफ समेत काफी संख्या में लोगों ने शामिल होकर हर किसी को रक्तदान के लिए बढ़ चढ़कर आगे आने की बात कही। भागलपुर में होने वाली काली पूजा समारोह बिहार समेत कई राज्यों में प्रसिद्ध है। वहीं इसको लेकर पर्वती काली पूजा समिति द्वारा स्थापित मां काली की प्रतिमा का विशेष स्थान माना जाता है, जहां दूर दूर से दर्शन और पूजा करने के लिए श्रद्धालु पहुंचते हैं और यहां पूजा के साथ विसर्जन की खास व्यवस्था भी की जाती है। बता दें कि पर्वती की बुढ़िया बमकाली की प्रतिमा विसर्जन शोभा यात्रा में सबसे आगे रहती है, जबकि इनके साथ पर्वती समेत कई पूजा समिति की प्रतिमा भी आगे चलती है, जिसके लिए प्रशासन की ओर से सुरक्षा के विशेष इंतजाम भी किए जाते हैं।